हेलो फ्रेंड्स, आज हम सीखेंगे Instagram account डिलीट करना। तो पहले मैं स्क्रीन को हॉरिजॉन्टली कर देती हूँ, अब आपको क्लियर दिखाई देगा। चलिए चलते हैं अपने फ़ोन के ब्राउज़र में, जो भी आप यूज़ करते हैं। मैं क्रोम यूज़ करती हूँ। तो आपको यहाँ पे सर्च करना है इंस्टाग्राम लॉगिन। जो भी अकाउंट आप डिलीट करना चाहते हो उसको लॉगिन कर लीजिए। याद रखिएगा, आपको ऐप यूज़ नहीं करनी है, ब्राउज़र ही यूज़ करना है लॉगिन करने के लिए। अब अपना अकाउंट लॉगिन कर लेना है आपको। अब आपको एरो की पोजीशन जहाँ पे मैंने दिखाई हुई है स्क्रीन में, देखिए यहाँ से आपको एडिट प्रोफाइल में जाना है और नीचे को स्क्रॉल करके टेम्प्रेरी डिसेबल माय अकाउंट में जाना है। उसके बाद ऊपर को स्क्रॉल करेंगे तो सर्च बार आएगा ऊपर इस तरह से। जैसे ही सर्च बार पे क्लिक करेंगे, पेंसिल से क्लिक करके लिंक ओपन हो जाएगा। इससे टेम्प्रेरी कट करके परमानेंट लिखना है। स्पेलिंग का ध्यान रखिएगा, अगर एक भी गलती हुई तो लिंक ब्रेक हो जाएगा। अब आपको कोई भी रीज़न चूज़ कर लेना है और फिर से पासवर्ड डालना है और डिलीट अकाउंट का नाम लिखा होगा, ओके करके फिर आपको कुछ इस तरह से दिखाई देगा। ये आपका ये कहेंगे कि तीस दिनों बाद डिलीट हो जाएगा। अब आपको इंस्टाग्राम पे चेक करना है अपना जाके कि अकाउंट लॉग आउट हुआ या नहीं। तो ये हैव बिन लॉग्ड आउट ये बोल रहे हैं, हमें ओके कर देना है। अगर मैं इस अकाउंट को अभी लॉगिन कर देती हूँ तीस दिनों के अंदर अंदर तो ये फिर से ओपन हो जाएगा, और अगर मैं नहीं करती हूँ तो ये तीस दिन बाद परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। तो आपको वीडियो कैसी लगी comment करके ज़रूर बताइएगा। ये मेरा न्यू चैनल है, इसलिए do subscribe, like, share. Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।